मेलो दोस्तों कैसे आप सब उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे आप सब का स्वागत करता हूँ हमारी चनल आल्टिमेट टेबेल कैडर पर सुजलेंड परजिटन दुनिया के सबसे खुप शुरत देशों में से एक है जो अपनी पाकितिक सुन्दरता से टोरिस्ट को अपनी और आकशित करती है अल्पस पाहरियों से गिरा ये देश इरुप की गुमने वली जगाओं में शामिल है दुनिया बर से लोग ब्रह्मन करने के लिए सुजलेंड आते हैं दोस्तो अगर आप दाती पर सुर्ग जैसा उनुभब करना चाते हैं तो एक बर सुजलेंड की यातर जरूर करें क्योंकि सुजलेंड को धर्ती का सुर्ग भी कहा जाता है दोस्तो अगर आपसे पुझा जाए कि हिंदी प्लिमों में किस रूमन्टी जगा को सबसे ज़्यदा फिल्माय गया है तो आपको सुजलेंड की या जरूर आएगे अगर दिखा जाए तो एरूप में सबसे अमी देशों में से एक इस मुल्क का अमदनी का बरा जरिया परजेटनी है दोस्तो ये देश अपनी खुपसरदी के साथ-साथ अपनी बेंकिंग वेपशा के लिए पुरी दुनिया में जाना जाते है स्विजालेंड अपनी आदश लोग तंतर के वज़े से संबन की नजरों से दिखा जाते है जो लोग दुनिया गुमने का इच्छा राखते है वो लोग स्विजालेंड की याता जरूर करना चाता है स्विजर लेंड की लोग का जो जीबंस्तर है दुनिया में सबसे उची जीबंस्तर है स्विजर लेंड परजिटन स्थल आपनी मेहमन नवाजी के लिए भी जाना जाते है दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा स्विजर लेंड में सबसे महंगी जब एक शिक्षक की होती है छुटिया भी शिक्षक को सबसे ज़्यादा मिलती है स्विजर लेंड चॉक्रेट एक्सपोर्ट करने वालो डॉप देशों में से एक है स्विजर लेंड में सौफ्ट ड्रिंग तुन्ये का अन्नो देशों की तुलना में अधिक पिया जाता है स्विजर लेंड में बहुत ज़्यादा काला दन जमा है और तेश प्रिशित बैंक अकॉंड वीरिश्यों का है स्विजर लेंड की क्राइम रीड सबसे कम है अन्नो देशों की तुलना में दोस्तों क्या आपको पता है स्विजर लेंड का विग्यादी बस ड्रेक्टर एपीजे अब्दुलकलम का समर्पित है स्विजर लेंड एरूप महादिप की केंदर में स्थीद एक बहुत ही खुपसरोत देश है यदि आप स्विजर लेंड जाने का प्रेंड बना रहे हैं तो हम आपको बता दे कि स्विजर लेंड में बहुत सारी खुपसरोत स्थान है जिनकी यातर पर आप जा सकते हैं और अपने चुट्टियों का मज़ा ले सकते हैं स्वीजलेंड के प्रवंग परजेटरंस थल में शामिल जियूरिक बहुत ही अकशक शहर है परजेटर के लिए इस शहर में बहुत सारे चार्ज, मीजियम, थेटर, पार्क और लेक देखने को मिल जाएगी इसके साथ ही जूरिक में कई सरे नाइट क्लाब भी है जो परजेटरों को और कोई देखने को नहीं मिलेंगे जिनेवा एक ऐसा परजेटरंस थल है जो कि बहुत ही खुपसरत है और इससे स्वीजलेंड का सबसे शांत शहर मना जाता है चॉक्रेट और गरियों के लिए स्वीजलेंड बहुत ही फेमास देश है जिनेवा में बहुत ही फेमास मोटर शो होता है जो दुनियावर की लोगों को अपनी और आकशित करता है दोस्तो अगर आप बर्फ और पहारों दोरा बनाएगे सुन्दर दिश्टा देखना चाते हैं तो स्वीजलेंड की 33 परवत माला आपका दिल छोलेगा सबसे खास बात इहा की आपको इस जगा की हर एक कुने की सुन्दता देखने को मिलेंगे साथ में जर्मानी की व्लेक फुरस्ट की नजर भी इहा से देखने को मिल जाएंगे ये पार्क मेंसे अक्टूबर तक खुला रहता है सुईजलेंड में बर्फ और ग्लेसियर की स्थानों में विवीदिता देखने लायक है हरे ग्लेसियर और पाहर आपनी अलग खासियत और खुपसरद दिश्य के लिए जाना जाते है क्रोट्टो ग्लेसियर की इसकी कुफाओ के लिए जाना जाते है इन कुफाओ को और भी खुपसरद बनाने के लिए इन्हें लेम से सजाए गया है जो प्रकाशित होने पर कुपाओं की बर्ब से रिफ्लेक्ट हकर अलगलो प्रकाश की नए बेटान बनाती है इन्हें देखना अध्भूत अनुबफ होता है सुईजलेंड अपनी खुपसर नदी राइन के लिए जाना जाते है ये नदी एक फॉल या जर्ना बनाती है जिसे राइन फॉल कहा जाता है अब थूरी बात इस देश की खुपसरत शहरों के भी करते हैं लुसर्ण सुईजलेंड का एक बहुत ही खुपसरत कजबा है यहां लाक्रियों का बना चपल ब्रिज लाइन मोनूमेंट देखना लायक है इस शहर को पॉलकिती ने एक खुपसरत जिल भी दिया है जिस पर आप कुरुस का मोजा उठा सकते है सुईजलेंड के राजदने बाण बहुत ही खुपसरत शहर है जो कि वैपसरे के लिए जाना जाते है बाण की आक्रिशन में शामीलेक बहुती लंबा चार्ज यहा परस्ती थे अगर आप सुईजलेंड में इस आक्रिशन स्थल को अपने फेमिली का सथ देखने जाएंगे तो आप हैरान रहे जाएंगे सुईजलेंड का प्रमुख दर्शनी स्थान में से एक जोंग फ्रोजुज बहुती आकरशक स्थान है इस स्थान की पहार ये आकरशित बर्व से डाकिवी होती है जो कि पोज़ेटर को मोन मोहक लगती है पोज़ेटर के लिए एस्थान बहुती अद्भुद आनंद की अनुवती देने वाला साबित होता है सुईजलेंड गुमने के साथ साथ आप सुईजलेंड का फेमास पूट का स्वात्प चकने का भी आनंद प्राप्त कर सकते हैं जो कि बहुत ही टेस्टी होता है क्योंकि यहां मोसम बहुती ठांड होता है सुईजलेंड गुमने के लिए हर मोसम की अपनी खासियत होती है आप अलग-अलग मोसम में अलग-अलग गतिविदिया में भाग ले सकते हैं तो दोस्तो ये था कुछ रुचक जान करिया सुईजलेंड की बारे में आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सस्काइबी कर दीजेगा और दोस्तो बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा क्योंकि आगे आने वाले वीडियो की नॉटिफिकेशन जल्दी मिल जाएंगे आपको दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आगले वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए बाइबाइ टेक क्यार